बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Shaheen Ka Dastarkhan में आपको खुश आमदीद। आज आपके साथ जो मैं recipe शेयर कर रही हूँ वो है muharram special doodh ka sharbat। Video शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप इंजॉय कर सकें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। चलें अब हम recipe स्टार्ट करते हैं। doodh ka sharbat बनाने के लिए मैंने जो इंग्रेडिएंट्स लिए हैं, फ्रेश मिल्क लिया है मैंने एक किलो, चीनी ली है थ्री टेबल स्पून, आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं। सब्ज़ इलायची ली है तीन से चार अदद, थ्री टेबल स्पून रूह अफ़ज़ा लिया है, बादाम लिए हैं हस्ब ज़रूरत, खोपरा लिया है टू टेबल स्पून और तुक मलंगा लिया है two tablespoon. Normal tap water में जो है इसे मैंने भिगो दिया था आधे घंटे के लिए और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं तुक मलंगा मेरा फूल चुका है। फूलने के बाद जो है तुक मलंगा थ्री से फोर टेबल स्पून हो चुका है। आप लोगों को जितना अच्छा लगे उतना आप लोग ऐड करें। मैंने जो है मैंने जो है थ्री टेबल स्पून ऐड करा है। और अब मैंने एक पैन लिया है, दूध ऐड करूँगी। बॉयल आने का वेट करते हैं। आप doodh ka sharbat जो है फ्रेश दूध में ही बनाएं क्योंकि फ्रेश दूध में बहुत ज़बरदस्त बनता है, बहुत जायकेदार बनता है। बॉयल आ रहा है। सब लोग डिफरेंट डिफरेंट recipe से बनाते हैं doodh ka sharbat। आप लोग इस recipe से बना के ट्राई करिएगा, बहुत ही इजी एंड क्विक बनने वाला sharbat है। muharram में आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। जी तो बॉयल आ चुका है, बॉयल आ चुका है और अब मैं इसमें सब्ज़ इलायची ऐड करूंगी। दो तीन छोटी इलायची को जो है मैंने प्रेस करके उसके बीज भी जो है निकाल लिया है ताकि खुशबू और ज़्यादा आ जाए छोटी इलायची की। इसे सब्ज़ इलायची भी कहते हैं और छोटी इलायची भी कहते हैं। अच्छा जी, अब मैं मैंने सब्ज़ इलायची ऐड करने के बाद अब मैं इसे दस से पंद्रह मिनट लो टू मीडियम फ्लेम में इसे पकाऊंगी दूध को, ताकि दूध मेरा गाढ़ा हो जाए थोड़ा सा। जी तो दूध मेरा पक चुका है, फ्लेम बंद कर दूंगी और अब मैं इसे फ्रिज में ठंडा करने के लिए रख देती हूँ। जी तो दूध मैंने जो है ठंडा होने के लिए रख दिया है फ्रिज में और अब मैं जो है बादामों को चॉप कर लेती हूँ। बादामों को आपने जो है बहुत ज़्यादा जो है फाइनली चॉप नहीं करना, बहुत ज़्यादा मोटा चॉप नहीं करना, आपने बिल्कुल जो है रफली चॉप करना है। जी इसी तरह मैं सारे बादाम चॉप कर लूँगी। बादाम मेरे चॉप हो चुके हैं। दूध मेरा ठंडा हो चुका है। दूध आपने खूब ज़्यादा चिल कर लेना है ताकि आपको आइस क्यूब जो है ऐड करने की ज़रूरत ना हो। जी तो दूध मेरा ठंडा हो चुका है और अब मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी। चीनी जो मैंने टू टेबल स्पून लिए है, आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मिक्स कर लूँगी। अच्छा, आप लोगों ने जो है चीनी जो है दूध को पकाते हुए नहीं ऐड करनी है, क्योंकि अगर दूध पकाते हुए चीनी ऐड कर दो तो दूध का जो टेस्ट है वो चेंज हो जाता है। तो इस वजह से आप लोगों ने बिल्कुल भी दूध को पकाते हुए चीनी ऐड नहीं करनी है। जब दूध आपका बिल्कुल ठंडा हो जाए फिर आप इसमें चीनी ऐड करिएगा। और अब मैं इसमें रूह अफ़ज़ा ऐड करूँगी। रूह अफ़ज़ा भी आप अपने कलर के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। अगर आपको तेज़ अच्छा लगता है कलर रूह अफ़ज़े का तो आप लोग ज़्यादा ऐड कर लें, अगर आपको कम अच्छा लगता है तो आप लोग कम ऐड कर लें। मैंने बिल्कुल मीडियम रखा है, ना ज़्यादा हल्का है ना बहुत ज़्यादा तेज़ है। रूह अफ़ज़े की recipe मैं आपको इंशाअल्लाह ताला आगे आने वाली वीडियो में ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। ये मेरा घर में बना हुआ रूह अफ़ज़ा है। और अब मैं इसमें तुक मलंगा ऐड करूँगी। तुक मलंगा मैंने थ्री टेबल स्पून लिया है भर के, मिक्स कर लूँगी। और अब मैं इसमें खोपरा ऐड करूँगी, बादाम थोड़े से मैंने खोपरा और जो है बादाम जो है मैंने गार्निश के लिए जो है थोड़े रोक लिए थे, मिक्स कर लूँगी। और अब मैं इसे डिश आउट करूँगी। आप चाहें तो सब चीज़ें इसमें ऐड करने के बाद आप इसे फिर से जो है आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं ताकि आपका जो है doodh ka sharbat और ज़्यादा ठंडा हो जाए। जी तो अब मैं दूध के sharbat को डिश आउट करूँगी। तो आप लोग देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त सा गिलास लग रहा है। थोड़ी ग्लास की डेकोरेशन भी हो गई है। जी तो आप लोग देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं। और अब मैं sharbat को गिलासों में सर्व करूँगी। जी तो सर्व करने के बाद और अब मैं ऊपर से पिसा हुआ खोपरा गार्निश करूँगी, साथ ही साथ बादाम भी। जी तो मज़ेदार सा doodh ka sharbat रेडी है muharram स्पेशल में। आप लोग इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आप लोगों को मेरी ये recipe कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो में कुछ मज़ेदार recipe आप लोगों के साथ दोबारा शेयर करूँगी। जब तक के लिए मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।